अब अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ स्कैम करो या फिर महफिल जमाओ, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए।
हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Ak Gurjar Oficial में। दोस्तों अभी जो आपने स्टार्टिंग में वीडियो देखा है उस तरह का स्टेटस वीडियो क्रिएट करने के लिए आपको एक एप्लीकेशन का ज़रूरत पड़ेगा जिसका नाम है Alight motion. अगर आप लोगों के पास नहीं है तो आप लोग गूगल या फिर प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना, या फिर मैं टेलीग्राम और डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप लोग वहां से भी डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप लोग चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना एंड वीडियो को लाइक कर देना। मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूं और आप लोग वीडियो को लाइक भी नहीं करते हो। तो दोस्तों आप लोग वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब। सबसे पहले आपको क्या करना है, Alight motion एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। तो दोस्तों हमारा Alight motion एप्लीकेशन जो है ओपन हो रहा है। तो हमारा Alight motion एप्लीकेशन जो है ओपन हो चुका है। अब आपको क्या करना है, प्रोजेक्ट पे क्लिक कर देना है और मैं आपको दो प्रोजेक्ट देने वाला हूँ, शेक इफेक्ट और बीट मार्क। तो आप लोग पहले दोनों को इंपोर्ट कर लेना, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहाँ क्लिक करके आप लोग इनको इंपोर्ट कर लेना। फिर आपको क्या करना है, बीट मार्क को ओपन कर लेना है। यहाँ फर्स्ट में आओगे, सबसे पहले क्या करना है, आपको अपना लोगो ऐड कर लेना है। यहाँ से मैं अपना लोगो ऐड कर लेता हूँ, ये वाला लोगो है, मैं इसे ऐड कर लेता हूँ। अब आगे आओगे तो यहाँ पर ये लिरिक्स आएगा, फिर आगे आएंगे तो यहाँ पर भी इस तरीके से लिरिक्स आएगा और यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से आएगा। तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है, कलर एंड फील पे क्लिक करना है, स्टार का आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो भी फ़ोटो लगाना है उसे आप लोग सिलेक्ट कर लेना। मैं ये फ़ोटो सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर यह कुछ इस तरीके से हो जाएगा। अब आप आगे आओगे तो आपको फिर से लिरिक्स देखने को मिलेगा। अब आप जैसे आगे आओगे तो यहाँ पर एक और इमेज ऐड करना है, तो कलर एंड फील पे क्लिक करना है, स्टार का आइकॉन पे क्लिक करना और यहाँ से आपको जो भी इमेज लगाना है उसे यहाँ से सिलेक्ट करके प्लस पे टैप करना, ये ऐड हो जाएगा और ये भी इस तरीके से हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर फिर से लिरिक्स आएगा, और यहाँ पर भी आपको इमेज ऐड करना है। यहाँ क्लिक करेंगे, कलर एंड फील पे क्लिक करेंगे, स्टार का आइकॉन पे क्लिक करेंगे। यहाँ से आपको जो भी फोटो ऐड करना है उस प्लस पे टैप करना है, ये ऐड हो जाएगा। फिर आपको ये दूसरा वाला है, इस पर भी क्लिक करना है, स्टार का आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ से फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। ये कुछ इस तरीके से ऐसे हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, ये दो इमेज एक्स्ट्रा लग रही है तो मैं पहले इनको रिमूव कर लेता हूँ। ये हमने रिमूव कर लिए। फिर आपको प्लस पे टैप करना है, मीडिया पर क्लिक करना है और यहाँ से आपको फ़ोटो ऐड करने हैं। मैं फ़ोटो ऐड करके आप लोगों को दिखा देता हूँ। सबसे पहले इस पर क्लिक करना है, फिट कंपोजिशन एरिया पर क्लिक कर देना है। अब आगे आओगे और यहाँ पर भी फ़ोटो को ऐड कर लेना है। मैं यहाँ से ऐड कर लेता हूँ। ये वाला फ़ोटो मैंने ऐड कर लिया है। यहाँ फिट कंपोजिशन एरिया पर क्लिक करके इसको Full Screen कर लेना है। फिर आगे आना है और इसको भी ऐड कर लेना है। यहाँ क्लिक करेंगे, फिट कंपोजिशन एरिया पर क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ से एक और फ़ोटो को ऐड कर लेना है। यहाँ से ये दोनों हमने ऐड कर लिए हैं, चार फ़ोटो हमने ऐड कर लिए हैं। और आगे मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। यहाँ पर कुछ इस तरीके से आएगा तो आपको इसी तरीके से रख देना है। इनको ऑलरेडी ये आपको इस तरीके से मिल जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर इफेक्ट लगाना है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ से बैक आ जाना है और आपको मैं इफेक्ट देने वाला हूँ उसको भी यहाँ पर इंपोर्ट करके रखना है। ये फर्स्ट वाला इफेक्ट है, इस पर क्लिक करना है। यहाँ कॉपी इफेक्ट पे क्लिक करोगे, थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी इफेक्ट पे क्लिक कर देना है, ये कॉपी हो जाएगा। उसके बाद आपको फिर से बीट मार्क में चले जाना है। यहाँ पर हम लोग आगे जाएंगे जहाँ पर हमने इमेज ऐड की थी। यहाँ फर्स्ट में आ चुके हैं। अब आपको क्या करना है, ये फर्स्ट वाला फ़ोटो है, इस पर पेस्ट करना है। यहाँ पर हमने फर्स्ट फ़ोटो पे पेस्ट कर दिया है, ये कुछ इस तरीके से हो चुका है। अब आपको इस सेकंड वाले इमेज को छोड़ देना है और ये थर्ड वाला इमेज है इस पर पेस्ट करना है। यहाँ पर आपको एक फ़ोटो को छोड़कर एक पे पेस्ट करना है। फिर आपको क्या करना है, यहाँ से बैक आना है और यहाँ पर सेकंड वाला इफेक्ट को ऐड करना है। ये वाला है सेकंड इफेक्ट, इस पर क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करके कॉपी इफेक्ट पर क्लिक करोगे कॉपी हो जाएगा। दोस्तों आप लोगों को अगर फ़ोटो चाहिए तो Telegram Group में मिल जाएंगे और अगर आप लोगों को कोई प्रोब्लम हो तो आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके बता सकते हैं। और दोस्तों आप लोग वीडियो को लाइक नहीं करते हो, मैं आप लोगों के लिए इतनी मेहनत से वीडियो बनाता हूँ और आप लोग एक लाइक भी नहीं करते हो, तो प्लीज़ दोस्तों यार एक वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए बहुत मेहनत से वीडियो बना के लेके आता हूँ, फिर भी आप लोग लाइक नहीं करते हो तो आप लोग एक लाइक कर देना, क्योंकि एक लाइक से मैं बहुत मोटिवेट होता हूँ वीडियो बनाने के लिए, इसलिए आप लोग एक लाइक ज़रूर कर देना। अब आपको यहाँ से बैक आना है और बीट मार्क में चले जाना है।
यहाँ पर जैसे बीट मार्क में आओगे फिर हम उसी इमेज के पास चले जाएंगे जहाँ पर हमने पहले ऐड की थी चार इमेज। तो ये फर्स्ट वाले पे हमने इफेक्ट लगा दिया था, फिर यहाँ सेकंड वाले पे आएंगे और इस पर ये इफेक्ट लगा देंगे। यहाँ पर जैसे ये इफेक्ट लगाएंगे ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। फिर ये फोर वाला इमेज है, इस पर भी क्लिक करना है और इस पर भी पेस्ट कर देना है इफेक्ट। यहाँ पर ये कुछ इस तरीके से हो रहा है, ये ऐसे हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, प्लस पे टैप करके यहाँ से इसको आयत को सिलेक्ट करना है, स्ट्रेच टू कंपोजिशन एरिया पर क्लिक कर देना है, कलर इसका ब्लैक रखना है, बॉर्डर एंड शेडो पर जाना है, इसको ऑन करना है और इसको टेन तक बढ़ा लेना है। अब टेन तक बढ़ा लेना है और फिर क्या करना है, लास्ट में चले जाना है और यहाँ पर इसको लास्ट में रख देना है। अब आपको क्या करना है, यहाँ ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी पर क्लिक करना है, लाइट टेन पे क्लिक करके इसको स्क्रीन कर लेना है। अब स्क्रीन हो जाएगा। फिर आपको क्या करना है, मीडिया पे फिर से क्लिक कर देना है और अपना जो भी थ्री डी लोगो हो उसे ऐड कर देना है। अब हम इस लोगो को ऐड करेंगे, यहाँ पर इसको नीचे रखना है, मैं यहाँ पर इसको नीचे रख देता हूँ। अब आपको क्या करना है, यहाँ से इसको कॉपी लेयर करके इसको हटा देना है पहले। यहाँ पर मैं या जहाँ जहाँ पर भी फोटो आएगा वहाँ पर इसको लोगो को रखना है, क्योंकि यहाँ लिरिक्स के साथ में ये अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए यहाँ क्लिक करेंगे। पहले इसको डिफरेंस कर लेना है, यहाँ मैं डिफरेंस कर लेता हूँ और मैंने कॉपी करके रखा है। फिर से यहाँ लिरिक्स आ जाएगा और यहाँ पर भी लिरिक्स आ रहा है, तो यहाँ से फ़ोटो आ रहा है तो हमने यहाँ से फिर से पेस्ट कर दिया इसको। यहाँ पर फ़ोटो है इसलिए हमने यहाँ पर पेस्ट कर दिया। फिर से लिरिक्स आ चुका है तो ये यहाँ पर फिर फ़ोटो आ जाएगा, तो यहाँ पर फ़ोटो के पास इस लोगो को ऐड कर दें। अब इसको लास्ट में ले जाना है और लास्ट तक रख देना है और हमारा वीडियो बन के पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। अब आपको तीर के आइकॉन पे क्लिक करना है और यहाँ एरो पे क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करेंगे, सात सौ बीस एच डी को सिलेक्ट कर लेना है, एक्सपोर्ट पे क्लिक कर देना। दोस्तों आई होप करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी और नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, जय भारत।